दोस्तों, जानते हैं कि कैसे एक छाता ठीक करने वाला बना भारत का पहला कॉमेडी किंग और कहलाया देसी Charlie Chaplin. Story of Noor Mohammad Charlie. भारतीय फिल्में और उनमें काम करने वाले कलाकारों की स्ट्रगलिंग और उनके शुरुआती करियर के किस्से कभी भावुक कर देते हैं तो कभी हैरान। वहीं किसी को जल्दी सफलता मिल गई तो कोई लंबे वक्त तक मायानगरी के चक्कर काटता रहा। ऐसे कई उदाहरण आपको मिल जाएंगे, जैसे खलनायकों के सरताज जीवन जेब में 26 रुपए डालकर कश्मीर से मुंबई आ गए थे। शुरू में वो फोटोग्राफर बनना चाहते, लेकिन आगे चलकर वो एक एक्टर बन गए। वहीं दमदार अभिनय के लिए लोकप्रिय एक्टर नवाजुद्दीन सिद्दीकी को चौकीदारी से लेकर और भी कई तरह के काम करने पड़े। ऐसी ही दिलचस्प कहानी भारत के पहले कॉमेडी किंग नूर मोहम्मद मेमन की है, जो कभी छाता ठीक किया करते थे लेकिन बाद में बने भारत के पहले कॉमेडी किंग। आइए अब विस्तार से जानते हैं नूर मोहम्मद मेमन के बारे में। नूर मोहम्मद चार्ली का जन्म 1 जुलाई 1911 में गुलाम भारत के सौराष्ट्र के पोरबंदर के रानावी गांव में हुआ था। वो मेमन परिवार से संबंध रखते थे। जानकारी के अनुसार उनका पढ़ाई में दिल नहीं लगता था, लेकिन एक जगह जहां उनका दिल लगता था वो था सिनेमा घर। वो अक्सर अपने दोस्तों के साथ सिनेमा घर के लिए निकल जाया करते थे। कहते हैं कि उन्होंने बड़ी छोटी उम्र में ही आजीविका के लिए छाता सुधारने का काम शुरू कर दिया था। ये काम वो मुंबई की एक दुकान में कर रहे थे। नूर मोहम्मद का दिलचस्पी फिल्मों में ज्यादा थी। वो सिर्फ सिनेमा देखना पसंद नहीं करते थे, बल्कि उनके अंदर एक्टिंग का कीड़ा भी मौजूद था। यही कीड़ा उन्हें डायरेक्टर आरदेशीर ईरानी की कंपनी इंपीरियल फिल्म कंपनी ले गया और वहां उन्होंने कहा कि उन्हें फिल्मों में काम करना है। जब उनसे पूछा गया कि तुम क्या क्या कर सकते हो, तो उन्होंने जवाब में कहा कि घुड़सवारी से लेकर घूंसा मारने तक, तैराकी से लेकर डूबने तक सब काम कर सकता हूं। इसके बाद उन्हें 40 रुपये महीने में एक्टिंग के लिए रख लिया गया। ये 1925 का दौर था, जब सिनेमा में काम करने वाले उतनी आसानी से नहीं मिलते थे जैसा आज के समय मिल जाते हैं। शुरुआती समय में काफी मूक फिल्में बना करती थीं। वहीं नूर मोहम्मद ने भी करीब 9-10 मूक फिल्मों में काम किया था। 1933 में उनकी एक फिल्म आई इंडियन चार्ली फिल्म दर्शकों को खूब पसंद आई। सफलता इतनी मिली कि Noor Mohammad first comedy king of India ने अपने नाम के साथ चार्ली चैपलिन का चार्ली जोड़ लिया और उसी की तरह मूंछ भी हमेशा के लिए रख ली। इस तरह वो कहलाए देसी चार्ली।
काफी लोग समझते होंगे कि भारत में पहले Raj Kapoor desi Charlie of India ने ही Charlie Chaplin Bollywood actor who played Charlie Chaplin role के स्टाइल को कॉपी किया, लेकिन बता दें कि राज कपूर से पहले नूर मोहम्मद ये स्टाइल कॉपी कर चुके थे। कहते हैं कि जिस दौर में कलाकार महीने की तनख्वाह पर काम किया करते थे, उस समय नूर मोहम्मद अपनी शर्तों पर काम कर रहे थे। उन्होंने सागर, रंजीत व इंपीरियल जैसी कई कंपनियों के साथ काम किया। नूर मोहम्मद ने कृष्णा फिल्म कंपनी द्वारा बनाई गई अकालना बरदान 1928 से अपना डेब्यू किया था। उनकी एक्टिंग इतनी पसंद की जाने लगी थी कि उनके नाम से ही फिल्में उठ जाया करती थीं। डिस्ट्रीब्यूटर दिल खोल कर पैसा लुटा दिया करते थे कि चार्ली है तो फायदा तो होना ही है। वहीं उनके गाए गाने भी लोगों को खूब पसंद आया करते थे। उनकी पहचान एक कॉमेडी अभिनेता के रूप में हुई और उन्होंने मूक से सावक फिल्मों यानी डायलॉग वाली में काम किया। उनकी नकल जॉनी वॉकर से लेकर महमूद तक ने की। वो एक कॉमेडी कलाकार थे, लेकिन उनका दर्जा फिल्म के हीरो समान ही था। वहीं उन्होंने एक्टिंग के अलावा फिल्मों में गाना भी गाया और साथ ही फिल्मों का निर्देशन और लेखन भी किया। ऐसा 1941 में आई उनकी फिल्म धंधोरा में देखने को मिला। उनका गाना पटल तेरा ध्यान किधर है बहुत लोकप्रिय हुआ था। देश के बंटवारे ने सिर्फ जमीन का टुकड़ा ही नहीं छीना, बल्कि हमने कई कलाकारों को खोया। उसमें एक Noor Mohammad Charlie pre independence actors भी शामिल थे। जब देश का विभाजन हुआ तो नूर मोहम्मद ने पाकिस्तान जाने का फैसला किया। वहां उन्होंने कई पाकिस्तानी फिल्में की, लेकिन भारत की तरह वो कामयाबी न मिल पाई। माना जाता है कि वो कुछ समय के लिए इंग्लैंड चले गए थे, लेकिन जब पत्नी का इंतकाल हुआ तो वो पाकिस्तान आ गए थे। कुछ समय बाद उन्होंने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। उनका निधन 30 जून 1983 को पाकिस्तान के कराची शहर में हुआ। तो दोस्तों, नूर मोहम्मद जी की ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताएं। मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें। अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।